सीएम डॉक्टर मोहन यादव हुए संघ कार्यालय समिधा से रवाना। करीब एक घंटे तक चली संघ पदाधिकारियों के साथ बैठक। पूर्व सरकार्यवाह सुरेश भैया जी जोशी और अन्य पदाधिकारियों के साथ मुलाकात हुई। तो देखिए, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव संघ कार्यालय समिधा से रवाना हो चुके हैं। करीब एक घंटे तक संघ पदाधिकारियों के साथ ये बैठक चली है। पूर्व सर, सर कार्यवाह सुरेश भैया जी जोशी और अन्य पदाधिकारियों के साथ यहाँ पर सीएम की मुलाकात हुई। उनके साथ बैठक बैठक की है उन्होंने, मंथन किया है उन्होंने। एक घंटे तक ये बैठक चली है। समिधा में सीएम एक घंटे तक यहाँ पर रहे और यहाँ से एक घंटे के बाद इस बैठक से निकल गए हैं। इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी श्याम सिंह तोमर जुड़ गए हैं, उनका रुख करते हुए सीधा। श्याम जी, एक घंटे ये बैठक चली है, एक घंटे तक सीएम यहाँ पर मौजूद रहे हैं संघ कार्यालय में और इसके बाद यहाँ से निकले। क्या कुछ हुआ इस बैठक में, क्या कुछ खास मंथन किया गया, क्या कुछ रणनीति बनाई गई?
देखिए, अंदर खाने क्या हुआ इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि पिछले दिनों जब सीएम दिल्ली में थे तो भागवत वहीं थे, संघ प्रमुख वहीं थे, तब मुलाकात एक हुई। उसके बाद अब जब वो Bhopal लौटे, लौटने के बाद में सत्ता और संगठन के समन्वय की जो बात होती है वो बेहद ज़रूरी है। संघ ऐसा मानता है। संघ बहुत कुछ ऐसा मुद्दागत जो है भाजपा सरकारों को बताता है कि इन मुद्दों पर आपको फोकस करना है, उनकी भी समीक्षाएं होती हैं। और हम आपको ये भी बताना चाहेंगे, अपने दर्शकों को ये बताना चाहेंगे कि दूसरे नंबर के बड़े पदाधिकारी दत्तात्रेय होसबले और इसके अलावा रामलाल एक से लेकर एक अगस्त से लेकर पाँच अगस्त के बीच में मध्य प्रदेश दौरे पर हैं। ये इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है, वो एक से चार तक इंदौर में रहने वाले हैं जहां बड़ी बैठक हो रही है। पाँच तारीख को Bhopal आएंगे, यहाँ प्रबुद्ध जनों से उनकी मुलाकात होनी है। तो रणनीतिक रूप से काफ़ी कुछ सरकार और संगठन के बीच समन्वय हुआ। समन्वय में उन मुद्दों को उठाया गया। अब नई सरकार बनी है, छः महीने हो चुके हैं, चुनाव निकल चुके हैं, तो इन चुनाव के बाद अब सरकार का फोकस क्या है और संघ का एजेंडा जो है उसको सरकार किस तरह से लागू करेगी, किस तरह से जो अभी तक जो हुआ उसकी एक तरह की समीक्षा की गई थी।
बिल्कुल श्याम जी, यहाँ पर सीएम इस तरह से संघ कार्यालय के समिधा पहुंचते हैं, एक घंटे तक रहते हैं, क्या कुछ मायने निकाले जा सकते हैं इसके?
देखिए, इसके मायने सीधे ये निकालने चाहिए हमको कि संघ के जो शीर्षस्थ पदाधिकारी हैं वो भाजपा संगठन के, जो कि भाजपा भी संघ का एक समविचारी संगठन है ऐसा कहा जाता है, अनुषंगिक संगठन है ऐसा कहा जाता है। तो जब सरकार भाजपा की है तो उसको यहाँ पर मध्य प्रदेश में, दिल्ली में, केंद्र में किन मुद्दों पर काम करना है जनहित के, देश हित के, वो उनको बताया जाता है। कहीं अगर ऐसा लगता है कि सरकारें डिरेल हो रही हैं, सरकार उस दिशा में काम ठीक से नहीं कर पा रही है, कोई मंत्री क्षेत्र विशेष में अपने क्षेत्र में फोकस नहीं कर पा रहा है, तो इस पर भी जो है संघ अपना इनपुट देता है। संघ जो खुद लगातार विश्लेषण करता है अपने ज़मीनी कैडर से, तो वो इनपुट देता है कि ये फलां जिले में, फलां राज्य में ठीक नहीं चल रहा है। तो उसी कड़ी में मध्य प्रदेश पर फोकस करते हुए ये बैठक थी। भैया जी जोशी रहे इसमें, दत्ता जी अभी जो है वो पहुंचे हैं, इसके अलावा रामलाल जो है वो पहुंचे हैं। ये तमाम शीर्षस्थ पदाधिकारी हैं। तो फोकस कुल जमा ये है कि संघ का जो एजेंडा है, सरकारें किस हिसाब से कर रही हैं, जनहित देश को किस हिसाब से करने जा रही हैं।